हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम अपना DAILY REVISION का 20 नंबर का ये वीडियो है, इसको कर लेते हैं। देखते हैं आज के वीडियो में क्या-क्या है। तो आज के वीडियो में जितने भी पूरे वर्ल्ड में पठार हैं, लगभग सभी पठार यहाँ ले लिए गए हैं। ठीक है, तो सभी पठार हम करेंगे। इसके बाद सभी पठार को हम ब्लैंक ये मैप में फिल करेंगे। फिर इसके बाद सभी पठार को हम क्या करेंगे, याद भी करेंगे जैसे लिखा गया है। मतलब आज पठार आपको पूरा पढ़ ही लेना है, ख़त्म कर देना है कि आज पठार आज के बाद नहीं पढ़ना है। इसके बाद यहाँ पर आ जाएगा आपका ये उत्तर प्रदेश स्पेशल। देखिए आज से उत्तर प्रदेश स्पेशल आपका डेली आएगा। दो आपका सब्जेक्ट तो रहेगा ही, उत्तर प्रदेश स्पेशल भी रहेगा, क्योंकि काफ़ी बच्चों का मैसेज आ रहा था कि सर उत्तर प्रदेश स्पेशल भी करवाइए और थोड़ा सा कंप्यूटर वाला पोर्शन करवाइए, क्योंकि कुछ बच्चे हैं जो Junior assistant की आई है, अभी कट ऑफ उसका आया था, उसकी तैयारी करें। तो आपका और आपके ro aro में भी आपका थोड़ा सा, अ, ये कंप्यूटर आता है, तो इसीलिए थोड़ा सा आपका कंप्यूटर रहेगा और आपका उत्तर प्रदेश स्पेशल डेली अब रहेगा। ठीक है, और दो सब्जेक्ट आगे आपके रहेंगे ही। इसके बाद क्वेश्चन आंसर आपका रहेगा ही। आज ये बता देना चाहता हूँ, कल आपका टेस्ट है 8 बजे, 75 क्वेश्चन का टेस्ट होगा। उस कुछ टेस्ट को सभी लोग अटेम्प्ट करेंगे। सिर्फ आपसे यही रिक्वेस्ट है, उसको सभी लोग, अ, अ, आप अटेम्प्ट करेंगे। हम टेलीग्राम पर सभी को ब-, ब-, उसका रैंक दे देंगे, इसके बाद कम्युनिटी बॉक्स में भी डाल देंगे, आप अपनी रैंक भी देख सकते हैं। तो स-, 8 बजे संडे को आपका टेस्ट होगा, सभी लोग टेस्ट के लिए तैयार रहेंगे। ठीक है, वही टेस्ट होगा जो आप मंडे टू सैटरडे पढ़े हैं, उसी सब्जेक्ट का सबका टेस्ट होगा, एक्स्ट्रा आपका कुछ नहीं है। तो प्लीज़ रिवीजन कर लीजिए। ठीक है, तो चलते हैं, देखते हैं। पहला देखते हैं यहाँ पर क्या है, किम्बरले पठार। किम्बरले पठार कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में है आपका किम्बरले पठार। तो किम्बरले पठार याद रखिएगा कहाँ पर है, ऑस्ट्रेलिया। अभी सब कुछ आपको याद हो जाएगा, 2-3 बार आपको मैप याद करवाऊंगा तो याद हो जाएगा। कोरात का पठार, कोरात का पठार कहाँ है? तो कोरात का पठार आपका यहाँ पर थाईलैंड में है। थाईलैंड में आपका कोरात का पठार है। शान का पठार कहाँ है? तो शान का पठार आपका म्यांमार में है। तो ठीक है, म्यांमार में आपका शान का पठार है। लोयस आपका लोयस है, तकला मकान है, पामीर या तिब्बत का पठार है, ये सब आपका चाइना में। एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया था कि जो तिब्बत का पठार है ठीक है, सबसे ऊंचा पठार है, सबसे बड़ा पठार है, तो ये संसार की छत कहलाता है। तो ये पूछा जाता है कि समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है, तो समुद्र तल से इसकी ऊंचाई पाँच किलोमीटर है। संसार की छत कहा जाता है पामीर या तिब्बत के पठार को। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई पाँच किलोमीटर है, इतना याद रखिए। लोयस पूछे, तकला मकान पूछे चाइना में, शान पूछे, शान का पठार म्यांमार में आपका, कोरात का थाईलैंड में है और किम्बरले का पठार ऑस्ट्रेलिया में है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर है पोतवार का पठार। पोतवार का पठार, पोतवार का पठार कहाँ है? पाकिस्तान में है। देखिए यहाँ पाकिस्तान है ना, तो पोतवार का पाकिस्तान में है। अब देखिए टर्की में दो पठार देखते हैं। टर्की में दो पठार हैं, अनातोलिया का पठार और एशिया माइनर का पठार। ये दोनों आपका कहाँ पड़ेगा? टर्की में पड़ेगा। कहाँ पर? टर्की में पड़ेगा अनातोलिया का पठार और एशिया माइनर का पठार। ठीक है, इसके बाद आते हैं इथोपिया में। बहुत बार पूछा गया है ये कि अबिसीनिया का पठार कहाँ पर है, तो अबिसीनिया का पठार कहाँ है? इथोपिया में है अबिसीनिया का पठार। याद रखिएगा, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर बाई का पठार, बाई का पठार आपका कहाँ पर है? अंगोला में है। ये आपको जो ये दिख रहा है ये आपका कंट्री अंगोला है। ठीक है, ये है अंगोला और यहीं पर है आपका बाई का पठार। तो अंगोला, तो गोला में है बाई। ठीक है, तो बाई अंगोला, तो बाई का पठार कहाँ है आपका? अंगोला में। ठीक है, इतना याद रखिएगा। जोडो का पठार कौन है? अब ये देखेंगे ये कौन सी कंट्री है, तो जोडो का पठार, तो जोडो का अगर पठार पूछे तो ये नाइजीरिया में है। जोडो का पठार नाइजीरिया में है। एक चीज़ और पूछता है कि अदामावा का पठार कहाँ है। ठीक है, तो यही नाइजीरिया में आपका, सॉरी, हाँ, इसी नाइजीरिया में है अदामावा का पठार, अदामावा का पठार। तो अगर पूछ ले कि अदामावा का पठार कहाँ है, तो नाइजीरिया में है। जोडो का पठार नाइजीरिया में है। अबसीनिया का पठार इथोपिया में है। बाई का पठार अंगोला में है। ये अफ्रीका के पठार हम बता रहे हैं। अब देखिए आहागार का पठार, आहागार का पठार ये कहाँ है, तो ये आहागार का जो पठार आपका दिख रहा है अल्जीरिया और लीबिया में है। तो ये आहागार का पठार आपका अल्जीरिया और लीबिया में है। ठीक है, दोनों मतलब दोनों साइड में है। ये अल्जीरिया है आपका इधर इस साइड, ये अल्जीरिया है और ये लीबिया है। तो आपका अल्जीरिया और लीबिया में ही आपका आहागार का पठार है। ठीक है, तिसली का पठार कहाँ है? अल्जीरिया में है। तिसली का पठार कहाँ पे है? अल्जीरिया में। तासली, तिसली नहीं तासली इसको बोला जाता है। ठीक है, तो तासली का अगर पूछे तो तासली का पठार कहाँ है आपका? अल्जीरिया में है। ठीक है, आहागार और तासली ये।
आइबेरियन प्रायद्वीप ये आपका स्पेन में पड़ता है, ठीक है। आइबेरियन प्रायद्वीप आपका स्पेन में पड़ता है, ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछ लिया जाता है, ठीक है। आइबेरियन प्रायद्वीप कहाँ पर है, तो ये में। तो यहाँ तक इतना आपको समझ में आ गया, इधर इतना तो इधर आ गया। चलते हैं इस साइड, अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में देखते हैं। आधा मावा याद करिएगा, आधा मावा नाइजीरिया में। अब देखिए ये टेलीग्राफिक पठार दिया है, ये कोई पठार नहीं है, एक मिथक है, क्योंकि टेलीफोन की जो वायर होती है इधर से पास होती है तो उसे बोल दिया गया टेलीग्राफिक पठार। ये दो बार आपके पीसीएस में आ चुका है, ठीक है, तो इसलिए हम यहाँ पर ले लिए हैं आपके लिए। तो ये कहाँ पर पड़ेगा? उत्तरी अटलांटिक कटक में पड़ेगा, ठीक है, ये आप याद रखिएगा, उत्तरी अटलांटिक कटक में पड़ेगा। गुइना का पठार, तो गुइना का पठार आपका कई राष्ट्रों में है। तो कई राष्ट्र कौन है? वेनेजुएला में भी, ये देखिए थोड़ा सा वेनेजुएला में भी लग रहा है, गुयाना में, ये गुयाना में भी है, सूरीनाम में और फ्रेंच गुयाना में। तो कहाँ, यहाँ तीन चार कंट्री, यहाँ ये वेनेजुएला दिख रहा है ऊपर वाला, ये वेनेजुएला है। इसके बाद नीचे आपका आएगा गुयाना, फिर सूरीनाम, फिर आपका फ्रेंच गुयाना, तो इसी सब में है। तो गुयाना पठार ये याद रखिएगा, वेनेजुएला आपका गुयाना, सूरीनाम, फ्रेंच गुयाना, कोई भी दे राष्ट्र बता दीजिएगा, ठीक है। ज़्यादा गुयाना ही पढ़ पूछता है कि गुयाना का पठार कहाँ है, गुयाना में। ये हो गया आपका। इसके बाद आपका पूछेगा बोलविया का पठार, बोलविया का पठार कहाँ है? तो ये बोलविया में है। तो बोलविया का पठार आपका बोलविया में है, इसमें कुछ याद ही नहीं करना है। माटो ग्रासो का पठार, तो माटो ग्रासो का पठार पठार आपका ब्राज़ील में है। ब्राज़ील का पठार याद करने की ज़रूरत नहीं, ब्राज़ील में है। बोर बोरगा पठार, बोर बोरगा पठार कहाँ पर है? ये भी आपका ब्राज़ील में है, बोर बोरगा पठार, ठीक है। देखिए ये सब पठार जब आ जाएंगे ना तो वहाँ पर कंफ्यूज होंगे, पेपर टफ आ गया है, लेकिन ये सब पठार याद कर लीजिए, हो सकता है यही सब आपके दे दे, ठीक है। हम कोई ऐसा नहीं कि एकदम सिंपल सिंपल कि तिब्बत का पठार कहाँ, ये सब बता दूँ, थोड़ा सा जो टफ थोड़ा है वो भी मैं बताने की कोशिश करता हूँ, खोज खाज के लाता हूँ कहीं से, ठीक है। अब देखिए पेटागोनिया का पठार, ये खनिजों का भंडार कहा जाता है। अगर पूछे दक्षिण अफ्रीका में कौन सा ऐसा पठार है जो खनिजों के भंडार के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, तो पेटागोनिया का पठार है, ये बताएंगे, ठीक है। बेलविस कटक कहाँ है? अटलांटिक महासागर में है। गुयाना तो हम पढ़ ही चुके हैं। कोको कटक कहाँ है? प्रशांत महासागर में है। और यहीं एक और अगुलहास कहाँ है? तो ये हिंद महासागर में। तो अगुलहास कहाँ है? ये मेडागास्कर है, इसी के बीच में अगुलहास है, तो ठीक, अगुलहास जलधारा ये भी बोला जाता है, गर्म है कि ठंडा है, तो अगुलहास जलधारा गर्म जलधारा है, वो भी वीडियो आ जाएगा आपका, ठंडी जलधारा गर्म जलधारा। सिर्फ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा कर लीजिएगा, ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जैसे ही आप डेली करंट पढ़ते हैं वैसे ही मैं डेली आपको Static gk revision करवाता हूँ।
ठीक है। इसमें घटना चक्र होता है, NCERT होता है और कई बुक के सोर्स होता है सब, ठीक है। इसके बाद आप घटना चक्र का क्वेश्चन किया करिए, जो आपका जो मैंने पठार पढ़ाया ना, एक भी क्वेश्चन आपका घटना चक्र का देख लीजिएगा, एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। सिर्फ आपसे यही रिक्वेस्ट रहती है कि प्लीज़ इस चैनल को शेयर कर दिया करिए आप अपने दोस्तों में, ठीक है। तो चाहे आप पंद्रह ही मिनट पर रहे, बीस मिनट, लगभग लगभग चालीस मिनट से कम वीडियो नहीं बनाते, लेकिन आप पढ़ा करिए डेली, ठीक है, ताकि आपका एक नेक्स्ट लेवल पर जीएस पहुंच जाए, ठीक है। डेली पढ़ेंगे तो नेक्स्ट लेवल तक पहुंचेगी ही। ये जान लीजिए रिवीजन है, इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं बताता हूँ। कॉन्सेप्ट पढ़ना है तो उसका वीडियो अलग से पड़ा है, वहाँ जाके देख लीजिए कॉन्सेप्ट सब। चियापास का पठार कहाँ है? दक्षिण मैक्सिको में। चियापास का पठार दक्षिण मैक्सिको में। ओजार का पठार, अब देखिए अगर अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका के, मतलब ये नॉर्थ अमेरिका नहीं, ये आपका कहते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए, चाचा चौधरी के कहें, चाचा चौधरी के, के यहाँ कौन कौन से पठार हैं? तो ओजार्क का पठार चाचा चौधरी के यहाँ है, कोलंबिया का पठार चाचा चौधरी के यहाँ है, पीट पीट मांट पठार, पीट मांट पठार कौन सा कहाँ का है? ये भी आपके चाचा चौधरी, मतलब चाचा चौधरी मतलब यूएसए है, ठीक है, तो यूएसए के यहाँ है। और यूक्रेन का, यूक्रेन का यूक्रेन से मत करिएगा करिए, नहीं तो आप सोचिए कि यूक्रेन है तो यूक्रेन होगा, नहीं, यूक्रेन है आपका तो ये आपका यहाँ पर यूएसए में है। कोलोराडो का पठार भी यूएसए। तो ये पांच पठार याद रख लिए, इससे ज़्यादा नहीं आएगा। लारेंसिया पठार कनाडा में है, ठीक है, तो लारेंसिया पठार कनाडा में है। कोई कुछ बचा आपका यहाँ पर देख लीजिए एक बार, कुछ बचा नहीं। अब चल रहे हैं हम क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे इसी पठार का, ताकि सब आपको याद भी हो जाए, ठीक है। वीडियो लंबा हो लेकिन आपको याद करवाने के ही जो, पहले आप ये थ्योरी पढ़ लीजिए, इसके बाद हम यहाँ पर डिनोट करेंगे क्वेश्चन, ठीक है। पहले देखिए पामीर का पठार कहाँ है? चीन में है। कोलंबिया का पठार कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है, चाचा चौधरी के यहाँ। ओजार का पठार कहाँ है? ये भी यूएसए में है। अनातोलिया का पठार तुर्की में है। तासली पठार अभी हम पढ़े अल्जीरिया में है, ठीक है, सब कुछ तो अभी पढ़े। किम्बरले का पठार ऑस्ट्रेलिया में है। बाई का पठार अंगोला में है। अदामावा का पठार नाइजीरिया में है। पीट मांड का पठार संयुक्त राज्य अमेरिका में है। मांटो ग्रासो का पठार ब्राज़ील में है। कोरात का पठार थाईलैंड में है। कोरात याद करिएगा, देखिए मांटो ग्रासो ब्राज़ील पढ़िए, जो जो कम याद है उसको ज़्यादा याद करने की कोशिश किया। पढ़ाई में हमेशा यही किया करिए, जो कम याद रहे उसको ज़्यादा याद करने की कोशिश किया करे करिए, और जो थोड़ा सा पता है, हाँ ये सब अबसीनिया इथोपियम पता ही रहता है आपको कि अबसीनिया इथोपियम है, तो उसको थोड़ा सा कम करें। तिब्बत पता ही रहता है तो कम कर दीजिए, इससे टाइम बचेगा आपका। कोरात थाईलैंड, चियापास का पठार दक्षिण मैक्सिको में, जोडो का पठार पूर्वी नाइजीरिया में, गुयाना का पठार वेनेजुला गुइना, सूरी, सूरीनाम और फ्रेंच गुइना, यहाँ सब पड़ता है। अबिसीनिया का पठार इथोपिया में, उबांगी का पठार मध्य अफ्रीका, वहाँ पर इसलिए नहीं दर्शाया तो मतलब मध्य में है, इतना मैं सोचा यहाँ पर रख देता हूँ क्योंकि मध्य अमेरिका कहाँ कहाँ ढूंढेंगे, कई देश आ जाते हैं, तो यहाँ मध्य अमेरिका यहाँ होगा, ठीक है, इस इस साइड में मध्य में वो मध्य अफ्रीका, तो मध्य अफ्रीका में आपका ये वाला पठार पड़ता है। कौन? उबांगी का पठार। लोयस का पठार चीन में है। पोतवार का पठार पाकिस्तान, पास से पोतवार, पाक से पाकिस्तान। यूक्रेन का पठार यूक्रेन में नहीं, संयुक्त राज्य अमेरिका में है। इसके बाद लारेंसिया का पठार लारेंसिया का कनाडा में है। बोर बोरगा का पठार ब्राज़ील में है। तो ब्राज़ील से बोरे बोरे भरकर क्या लाया जाता है? कहवा ला जाए लाया जाता है। जब ब्राज़ील का नाम आता होगा तो कहवा दिमाग में आता होगा, तो क्या बोरे बोरे भर के लाया जाता है? कहवा। तकला मकान, तो ठीक है, तो मकान कौन बनाता है? चाइना ही सबसे ज़्यादा मकान, चाइना के मकान देखेंगे, बिल्डिंग देखेंगे, इतने बड़े बड़े बिल्डिंग है तो आप देखते ही रह जाएंगे। वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर जो होता है वो नेक्स्ट लेवल का होता है, ठीक है। तो आप देखिए तकला मकान ये चाइना में है। शान का पठार, शान का म्यांमार है, तो ठीक है, म्यांमार, तो ठीक है, शान सब ऐसे नहीं कहते, सब शान मारते हैं, सब शान मार, तो म्यांमार शान। आहागार का पठार अल्जीरिया में है, लीबिया में है। कोलोराडो का पठार संयुक्त राज्य अमेरिका में है। पैटागोनिया का पठार अर्जेंटीना में है। मेसेटा का पठार आइबेरियन प्रायद्वीप स्पेन में है, आइबेरियन प्रायद्वीप मेसेटा का पठार यहाँ पड़ता है। एशिया माइनर का पठार तुर्की में पड़ता है। अब एक बार हम क्या करेंगे, सबको एक बार डिनोट करेंगे इस ब्लैंक मैप में कौन कहाँ है, तो हम पूरा लिखेंगे नहीं, अब मतलब हम ऐसे लिख देंगे तो आप समझ जाइएगा। तो चलते हैं, हम लिखते हैं, देखते हैं। यहाँ पहले क्या देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया का। यहाँ पर कौन सा पठार था? किम्बरले। तो किम्बरले कुछ छोटा सा भी हम लिख लें तो आप पठार है ना, तो ये देखिए पठार, तो किम्बरले का पठार कहाँ? ऑस्ट्रेलिया में। इसके बाद कहाँ पे चलते हैं? थाईलैंड। थाईलैंड में आपका यहाँ पर ये कौन सा देश है? थाईलैंड। यहाँ पर है कोरात का पठार, कोरात का पठार। इसके बाद म्यांमार में शान का पठार है, ठीक है, शान का पठार है। अब इसके बाद चाइना में कहें चाहेंगे तो लोयस, लोयस इसके मकान कौन बनाता है? तो तकला मकान, तकला मकान, मकान कौन बनाता है? चाइना बनाता है। एक तिब्बत का ही है, पूछता है तिब्बत का कितने समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर है, तो समुद्र तल से पाँच किलोमीटर की ऊंचाई पर है। संसार की छत कौन कहलाता है? संसार का छत यही कहलाता है, ठीक है, इतना तो आपको पता हो गया। अब यहाँ इधर चलते हैं तो यहाँ कहते हैं पाकिस्तान में, तो इस इनका भी देख लेते हैं क्या क्या पोतवार का पठार, ठीक है, ठीक है, सॉरी, पोतवार का पठार कहाँ पर है? तो पोतवार का पठार आपका पाकिस्तान में है। तो पोतवार, पोतवार का पठार पाकिस्तान में है। इसके बाद आपका अबिसीनिया, अबिसीनिया का पठार कहाँ है? इथोपिया में, ठीक। तो अबिसीनिया याद ही आपको करवा देंगे, अबिसीनिया का पठार, सिर्फ आप टाइम मत देखा करिए, बस आपको याद करवाने की जिम्मेदारी मेरी है। पूरे यूट्यूब पे कोई याद नहीं करवाता, हम ही याद करवाते हैं, रिवीजन भी कोई नहीं करवाता। अब देखिए यहाँ पर बाई का पठार, बाई का पठार अंगोला में है, तो बाई लिख दीजिए, बाई का पठार, बाई का पठार कहाँ है? अंगोला में है। यहीं और था एक अबसीनिया था, अबसीनिया तो हो गया। आप कहेंगे सर ये यहाँ नाइजर वाला देख लीजिए थोड़ा सा। अच्छा, नाइजर में कौन सा पठार था? जोडो का पठार, याद रखिएगा जोडो का पठार आपका नाइजर में था। किसका पठार था? जोडो का पठार आपका नाइजर में था। तो नाइजर में एक और था, जोडो का भी था, एक और था, बताइए उसका नाम क्या है? अदामावा का पठार, अदामावा का पठार। तो याद रखिए अदामावा का पठार ये आपका कहाँ पर है? नाइजीरिया में है अदामावा का पठार। अब इसके बाद कहाँ पर चलते हैं? टर्की चलते हैं। टर्की में कौन सा पठार है? तो अनातोलिया का पठार। टर्की कहाँ है? टर्की तो यही होगा, क्योंकि ये देखिए यहाँ ब्लैक सी है तो इसे यहीं पर टर्की लगता है। तो यहाँ लिख दें अनातोलिया, अनातोलिया का पठार, अनातोलिया का पठार। एशिया माइनर का पठार भी यही है, तो यहाँ लिख दीजिए एशिया माइनर का पठार, एशिया माइनर का पठार। तो ये कहाँ पर है? यहीं पर है एशिया माइनर का पठार। इसके बाद अल्जीरिया में चलते हैं। अल्जीरिया में कहते हैं तासली का पठार, तासली का पठार आपका कहाँ पर है? यहीं पर है तासली का पठार। इसकी यहाँ लिख देंगे, इसका कहाँ है? आहागार, आहागार का पठार ये कहाँ पर है? आपका अल्जीरिया लीबिया के बीच में है आहागीर का पठार। कोई भी आए चाहे अल्जीरिया आए वो बता देंगे, ठीक है। यहाँ पर हो गया जोडो अदामावा नाइजीरिया में पड़ेगा। इसके बाद इधर आ जाते हैं, इधर तो हो गया सब शायद, तो इधर आ जाते हैं। हाँ, इधर एक चीज़ और है, आइबेरियन प्रायद्वीप। तो आइबेरियन प्रायद्वीप स्पेन में पड़ता है, तो आइबेरियन, आइबेरियन प्रायद्वीप, ठीक है। तो ये आइबेरियन आपका स्पेन में लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक तो आपका हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं ये इस साइड संयुक्त राज्य अमेरिका में कौन कौन से थे? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में ओजार का पठार, तो ओजार का अगर पूछे तो ओजार का, का पठार कहाँ पे था? संयुक्त राज्य अमेरिका में। कोलंबिया का पठार, कोलंबिया, तो कोलंबिया का पठार कहाँ पे था? यहीं पर था। ये भी हो गया, ये भी हो गया। पीटमांड, पीटमांट का पठार, पीटमांट का पठार कहाँ है? आपका यहीं पर है। इसके बाद यूक्रेन का पठार, यूक्रेन का पठार कहाँ पर है? यूक्रेन का पठार यहीं पर है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर एक पठार और है, कोलोरेडो का पठार, कोलोरेडो का पठार, रेडो का पठार, ठीक है, तो कोलोराडो का पठार भी यहीं पर है। ये मत देखिएगा कि कहाँ हम डिनोट किए, सिर्फ हम ये बता रहे हैं कि ये अमेरिका में है, ये नहीं कि ये इधर, ये इधर कोने में है, ठीक है, तो ये इस साइड में है, तो पश्चिम में, पूर्व में, ये सब नहीं बता रहे, सिर्फ बता रहे हैं किस देश में स्थित है ना, ठीक। और यहाँ देखिए, यहाँ बता दे रहे हैं चियापास का पठार साउथ मैक्सिको में है, ठीक है। तो चियापास, चियापास, चियापास का पठार कहाँ है? साउथ मैक्सिको में, ठीक। तो मैक्सिको याद रखिएगा। ये यहाँ हो गया। यहाँ पर गुइना का पठार पड़ जाता है, गुइना का पठार, गुइना का पठार, ठीक है। तो यहाँ गुइना का पठार, ये इधर कौन सा है? बोलविया का पठार, बोलविया, ये बोलविया देश है ना, तो बोलविया का पठार हो गया। ये आपका इधर अफ्रीका में, वो ब्राज़ील में क्या पड़ता है? तो ये मांटो ग्रासो का पठार, मांटो ग्रासो का पठार, ये आपका कहाँ पड़ता है? मांटो ग्रासो का पठार ब्राज़ील में पड़ता है। एक ब्राज़ील पठार है ही है, तो ब्राज़ील पठार हो गया। बोर बोरगा पठार, यहाँ पर याद रखिएगा, बोर बोरगा, बोरगा पठार, तो ये कहाँ पड़ता है? यहीं पर पड़ता है। पेटागोनिया का पठार इधर देखते हैं, पेटागोनिया, पेटागोनिया का पठार कहाँ पड़ता है? तो यहीं पड़ता है पेटागोनिया का पठार, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, सबसे खनिजों के लिए प्रसिद्ध है। बोर बोरगा ब्राज़ील में है। तो इतना आपका। कोको कटक कहाँ है? तो कोको कटक यहाँ है, कोको कटक। बेल्विस कटक इधर है, बेल्विस कटक। टेलीग्राफ का पठार यहाँ पर है, उत्तरी अटलांटिक में टेलीग्राम कहाँ पर? उत्तरी अटलांटिक में। तो टेलीग्राफ का पठार कहाँ पर है? उत्तरी अटलांटिक में है, ये याद रखिएगा। आई होप आपने सब याद कर लिया। एक बार फिर देखते हैं, किम्बरले, सान, म्यांमार, करा, कोरात, थाईलैंड, तकला मकान, लोयस, तिब्बत, चाइना, पोतवार, पाकिस्तान, इस अबिसिनिया इथोपिया में है, एशिया माइनर, अनातोलिया, आइबेरिया ये तुर्की में है, आइबेरिया इसमें, इन तासली का पठार अल्जीरिया, आहागार का पठार अल्जीरिया, लीबिया दोनों में, जोबो जोडो लीबिया, अदामावा लीबिया, ये नाइजर, जोडो नाइजर में है, अदामावा नाइजर में है, ठीक है, ये याद रखिएगा। बोलबिया मांटोग्रासो का पठार, बोर बोरगा पठार पेटागोनिया अर्जेंटीना में पड़ता है, कोको कटक चियापास मैक्सिको में पड़ता है, ठीक है। कोलोराडो और लॉरेंसिया नहीं लिखे हैं, लॉरेंसिया, लॉरेंसिया का पठार, लॉरेंसिया का पठार ये इधर पड़ता है, ठीक है, ये याद सब रखिएगा। आई होप आपको याद हो रहा होगा। अगर आपको याद हो रहा होगा तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कर दीजिए।
लॉरेंसिया, ठीक है, यही भूले थे, कनाडा, अब सब कुछ आपको पता है। अब देखिए यहाँ पर आते हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल में पूछा जाता है कि गोविंद साहब मेला कहाँ लगता है, तो गोविंद साहब मेला कहाँ लगता है, तो गोविंद साहब मेला आपका लगेगा ये अंबेडकर नगर में, ठीक है, अंबेडकर नगर डिस्ट्रिक्ट में गोविंद साहब मेला लगता है। कुशीनगर में भगवान बुद्ध का निर्वाण स्थल, तो अगर पूछे भगवान बुद्ध का निर्वाण स्थल है तो कुशीनगर, कुशीनगर याद रखिएगा। अब भूलिएगा मत निर्वाण स्थल कुशीनगर कैसे याद करेंगे, जैसे कहीं पर जब वहाँ निर्वाण मान लीजिए वो वहाँ दफनाए गए तो वहाँ कुश जम गया था, ठीक है, तो ऐसे याद कर लीजिए। क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण संस्थान गाजीपुर में है, ठीक है, क्षेत्रीय रेल पर, रेल प्रशिक्षण, क्योंकि मनोज कुमार यहाँ के सांसद थे, ठीक है, तो ये यहाँ पर स्थापित करवाए क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण संस्थान, ठीक है। तो ये कहाँ पर है, पहले से स्थापित, मतलब ये ये यहाँ से रेल सांसद थे और ये रेल मंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है, मनोज कुमार गाजीपुर से, शायद मनोज कुमार ही नाम है, देख लीजिए, ठीक है। तो भारतीय रेल प्रशिक्षण संस्थान यह है। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान ये वाराणसी में है, बहुत बार पूछा जाता है भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, वाराणसी में है, ठीक है। ये है आपका प्रयागराज, प्रयागराज में क्या है, उत्तर प्रदेश में उत्तर केंद्रीय क्षेत्र सांस्कृतिक और कहाँ पर स्थापित है, ठीक है। तो उत्तर केंद्रीय क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र, तो उत्तर क्षेत्रीय केंद्र सांस्कृतिक केंद्र कहाँ स्थापित है, प्रयागराज। शीलाधर मृदा विज्ञान संस्था संस्थान ये कहाँ है, तो शीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान इलाहाबाद में है, याद रखिएगा। बौद्ध और जैन मंदिर आपका दोनों कहाँ पर, ये पूछा जाता है बौद्ध और जैन के लिए कौन प्रसिद्ध है, तो प्रसिद्ध कौन है, ये कुशीनगर, वो, वो कौशाम्बी, सॉरी कुशीनगर तो निर्माण इनका भगवान बुद्ध का निर्वाण स्थल है कौशाम्बी, ठीक है। जेके मंदिर पता सबको कानपुर में है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान, तो ये मथुरा में है, ठीक है। तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान संस्थान मथुरा में है। बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान कहाँ पे है, तो बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान नोएडा में है, ठीक है। पशु मेला कहाँ लगता है, बटेश्वर में। सोरो मेला कहाँ, सोरो मेला बहुत पूछा जाता है, कहाँ पर आपका एटा में लगता है, ठीक है। नौचंदी मेला कहाँ लगता है, आपका मेरठ में लगता है। शाकुंभरी देवी मेला कहाँ लगता है, सहारनपुर। तो जैसे शाकुंभरी देवी आ जाए ना, पूछे जाए शाकंभरी देवी मेला कहाँ लगता है, तो याद करिए कि वह गाजीपुर से थोड़ा सा और ऊपर जाएंगे तो वहाँ सहारनपुर मिलेगा। गो अनुसंधान संस्थान मथुरा में, मतलब यही पशु वाला भी वहीं। कंपिल मेला फरुखा, ये फर्रुखाबाद में, संकिंसा यहीं है, ठीक है। काम्पिल मेला कहाँ लगता है, फर्रुखाबाद में। सैयद सलार मेला बहराइच में लगता है, बहुत बार पूछा गया है सैयद सलार मेला कहाँ से संबंधित है, बहराइच से संबंधित है, ठीक है।
तो इतना ही याद यहाँ याद करना है। और यहाँ देखते हैं बलदेव का छठ मेला नोएडा में लगता है। तो नोएडा कहाँ है आपका? यहीं पे गौतम बुद्ध नगर में है नोएडा। यहाँ पर बलदेव छत्र, बलदेव और छठ मेला, ठीक है, तो याद रखिएगा बलदेव छठ मेला नोएडा में लगता है। सैयद सलार मेला बहराइच में लगता है। हरिदास जयंती वृंदावन में होता है, ठीक। हरिदास नौचंदी अभी बताए मेरठ में। माघ मेला कहाँ पे लगता है? तो माघ मेला आपका इलाहाबाद में लगता है। झूला मेला वृंदावन में, पशु मेला बटेश्वर में, देवा मेला बाराबंकी में, ठीक है। पशु मेला बटेश्वर, बटेश्वर कहाँ है? आगरा में है। देवा मेला बाराबंकी में। सुलह कुल उत्सव आगरा में, सुलह कुल, ठीक है, सुलह कुल उत्सव आगरा में। देवा मेला तो ये बाराबंकी में, देवा बाराबंकी याद करिएगा, बहुत बार आया है। उत्तर प्रदेश का गुरु पूर्णिमा पर्व किसको समर्पित है? तो व्यास को। तो अगर पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का गुरु पूर्णिमा पर्व संभावित है तो किसको? व्यास को। बनारस घराना तो मोतीबाई, रसूलन बाई और सिद्धेश्वरी देवी। तो बनारस घराने से ये तीनों लोग संबंधित हैं, मोतीबाई, रसूलन बाई और सिद्धेश्वरी देवी। सिद्धेश्वरी देवी पूछा गया आपका, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद हो गया होगा। अगर सैयद सलार पूछे आपका क्या बताएंगे? बहराइच बताएंगे। काम्पिल फर्रुखाबाद बताएंगे। इसके बाद बीबी गिरी कहाँ बताएंगे? तो ये नोएडा बताएंगे। पशु मेला बटेश्वर बताएंगे। बलदेव छठ मेला यही नोएडा बताएंगे। शाकुंभरी सहारनपुर, गो अनुसंधान ये आपका मथुरा में है। जेके मंदिर कानपुर में, शिलाधर विज्ञान अनुसंधान विज्ञान संस्थान ये इलाहाबाद। तो आपसे पूछे कोई कि शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान आपका इलाहाबाद में है। बौद्ध और जैन मंदिर आपका कहाँ है? ये कौशाम्बी में है, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। अब चलते हैं यहाँ पर, इधर आपको पता हो गया सब, शाकुंभरी देवी सहारनपुर में। चलते हैं हम क्वेश्चन पे। तिब्बत के पठार की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो अभी हम बताए हैं, आईएएस का क्वेश्चन है, कितना बताएंगे अभी हमें, कितना बताएं हैं आपका, कितना, शायद जितना भी क्वेश्चन है शायद आज आप सब कुछ कर लें, तो पाँच किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद देखिए, दक्षिण अमेरिका में खनिजों का भंडार का क्षेत्र कौन है? ब्राज़ील का पठार, बोलिविया का पठार, पेटागोनिया का पठार, ओरिनोको बेसिन, कौन सा है? तो पैटागोनिया, हम बताए थे पैटागोनिया है। इसके बाद संसार की छत किसे कहते हैं? रूफ ऑफ वर्ल्ड किसे कहा जाता है? तो पामीर का पठार को संसार का छत कहा जाता है। देखिए कितने सब सवाल, देखिए टेलीग्राफ पठार हिस्सा है, तो टेलीग्राफ हम कहाँ लिखे थे? उत्तर अटलांटिक कटक था कि दक्षिण में लिखेंगे कि हिंद महासागर में, कि कोई नहीं। पीसीएस 2019 में क्वेश्चन आया हुआ था। तो टेलीग्राफिक पठार हिस्सा है उत्तर अटलांटिक कटक का।
हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव आयोजित होता है। तो सुलह कुल कहाँ सुलह होगा? आगरा में सुलह होता है, ठीक है। आगरा में हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव आयोजित किया जाता है। और देखिए निम्नलिखित में से कहाँ शाकुंभरी देवी मेला का आयोजन किया जाता है? शाकुंभरी देवी सहारनपुर में शाकुंभरी देवी मेला, तो शाकुंभरी देवी मेला सहारनपुर में। अब देखिए उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध धर्म दोनों का तीर्थ स्थल है। तो उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध धर्म का तो दोनों, तो ये कौशाम्बी हो जाएगा, याद रखिए कौशाम्बी। उत्तर प्रदेश में गुरु पूर्णिमा पर्व समर्पित है किस ऋषि को? तो ऋषि व्यास को समर्पित है ये। आर ओ आर ओ दो हज़ार चौदह का क्वेश्चन है। कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है बताइए कौन सा? देखिए वृंदावन मंदिर मथुरा में, जेके टेम्पल लखनऊ में नहीं है, तो जेके टेम्पल आपका कहाँ पर पड़ेगा? ये आपका कानपुर में पड़ेगा, तो ये कानपुर लिख दीजिए, कानपुर। जेके मंदिर या टेम्पल कहाँ? कानपुर में। विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, देवी पाटन तुलसीपुर, ठीक है, बलरामपुर तुलसीपुर वहीं है। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए इसको आपको मिलाना है। गोविंद देव मंदिर, सलीम चिश्ती की दरगाह, बौद्ध और जैन मंदिर। तो बौद्ध और जैन कहाँ थे? कौशाम्बी हम बताए थे ना। तो देखिए यूपी पी से 2010 का क्वेश्चन है, कितने आराम से मिलाएंगे। तो डी का पहला, डी का पहला यहाँ है, यहाँ है, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल। अब देखिए सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो ये फतेहपुर सीकरी। तो सी का दूसरा, सी का दूसरा ये भी है, ये भी अभी भी हमें नहीं मिल रहा है। अब देख रहे चक्र तीर्थ, चक्र तीर्थ कहाँ है? तो नैमिषारण्य में है। तो एक का आपका चौथा हो जाएगा, तो ये डी वाला आपका सही हो जाएगा। गोविंद देव मंदिर तो वृंदावन, तो गोविंद कौन है? गोविंद भगवान श्री कृष्ण है, तो वृंदावन ही हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं, इसको भी आप वीडियो पॉज करके करिए। आर ओ आर ओ दो हज़ार दस में क्वेश्चन आया है। माघ मेला कहाँ लगता है? तो प्रयागराज में लगता है माघ मेला। झूला मेला, पशु मेले मेला देख लेते हैं। पशु मेला बटेश्वर में लगता है, ठीक है। झूला कौन झूलता? भगवान श्री कृष्ण ही झूला झूलते थे वृंदावन में। देवा मेला बाराबंकी में। सिंपल ही क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पर पशु मेला कहाँ लगता है? तो पशु मेला बटेश्वर, बटेश्वर कहाँ है? आगरा में है। गोविंद साहब मेला, तो गोविंद साहब मेला कहाँ लगता है? अम्बेडकर नगर में, बहुत बार पूछा जाता है। माघ मेला कहाँ लगता है? तो इलाहाबाद में लगता है। ध्रुपद मेला कहाँ लगता है? तो ध्रुपद मेला वाराणसी में लगता है, ठीक है। तो ध्रुपद मेला कहाँ लगता है? ये आपका वाराणसी में लगता है। पशु मेला बटेश्वर में, गोविंद साहब अम्बेडकर नगर, माघ मेला इलाहाबाद में। मिला लीजिएगा अपने हिसाब से।
ये देखिए बटेश्वर तो आगरा हो गया, देवा बाराबंकी हो गया, हरिदास जयंती नौचंदी, नौचंदी बहुत बार पूछा गया है, नौचंदी तो एकदम दिमाग में आपके रटा होना चाहिए, ठीक है। तो आपका मेरठ हो गया, हरिदास जयंती वृंदावन में। फिर देखिए अभी भी क्वेश्चन है, बटेश्वर आगरा सुमेलित नहीं है, देवा शरीफ, तो देवा शरीफ कहाँ पे है? जौनपुर में नहीं है, बाराबंकी में, बंकी, ठीक है, ये है, ये आपका संकिंसा फर्रुखाबाद में है, बिठूर आपका कानपुर में है, तो ये भी सही, ये भी सकिंसा हम बताए तो होंगे, यहाँ पर देखिए मैप में सकिंसा, ये देखिए लिखे थे शायद, अच्छा सोरो, और ये देखिए कहाँ सकिंसा फर्रुखाबाद लिखे थे, बिठूर आपका कानपुर में लिखे थे, सोहो आपका एटा में लिखे थे, ठीक है। चलते हैं अपने क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पर क्या है, कैलाश मेला, नौचंदी मेला, कलिंजर मेला, तो कौन मेले? सोरो मेला, सोरो मेला एटा में लगता है, कालिंजर मेला बांदा में लगता है, नौचंदी मेला मेरठ में लगता है, कैलाश मेला, कैलाश मेला आगरा में लगता है। बस सभी मतलब मेल करना था, तो ये सब आपका सही हो गया, ठीक है। एक दो तीन चार, ए का एक, बी का दो, नीचे नहीं लाए हैं मतलब यही होगा। वृंदावन, मथुरा, जेके, अच्छा वही बार बार आ गया, ये ये कानपुर में है, ठीक है, कानपुर में। अब देखिए ये भी सही, ये भी सही है। अच्छा वही क्वेश्चन आया है क्या, ध्रुपद मेला, अच्छा वही सब क्वेश्चन दोबारा आ गया, बस इतना ही क्वेश्चन था, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको देखिए अब आपका कल आपका टेस्ट होगा, ठीक है, कल शाम को आठ बजे रात में, संडे है, संडे को आपका पचहत्तर क्वेश्चन का, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन का टेस्ट लिया जाएगा। प्लीज़ सभी लोग उस टेस्ट में पार्टिसिपेट करिए, आप देखिए हमारा कितना तैयार है, ठीक है। जैसे आप टेस्ट देते हैं उसी प्रकार से दीजिए। पचहत्तर इस बार आपका टेस्ट का ये कट ऑफ सिक्सटी रहेगा, ठीक है। सिक्सटी नंबर अगर आप सेवेंटी फाइव क्वेश्चन में सिक्सटी मार्क्स आपको, मतलब सेवेंटी फाइव में सिक्सटी क्वेश्चन सही करना ही पड़ेगा, तब आप कट ऑफ क्लियर करेंगे। और कोई भी अब टेस्ट लूँगा तो प्लीज़ उसको ईमानदारी से दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर कोई अवार्ड नहीं मिल रहा, अपने आप को चेक करिए कि हमें कितना आ रहा है, हम कितने तैयार हैं युद्ध क्षेत्र में जाने के लिए, ठीक है। तो यही है आपका, कल आप प्रॉपर तरीके से टेस्ट दीजिए, इसके बाद उस आपको जितना भी नंबर आए उस कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। आपका आपकी रैंकिंग अपलोड कर दी जाएगी, ठीक है। चाहे जितना आपका 40 नंबर आ रहा है, 20 नंबर आ रहा है, लेकिन आप बहादुर हैं क्योंकि आप टेस्ट दे रहे हैं। और टेस्ट कितना आएगा, मंडे टू सैटरडे जितना हमने पढ़ाया है उससे बाहर मैं टेस्ट लूँगा ही नहीं, ठीक है। आप देख लीजिएगा, वही सब क्वेश्चन आपका टेस्ट होगा। सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि आपका टेस्ट चल रहा है, जो हमें रिवीजन करवाए हैं सर वही आपका टेस्ट होगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करूंगा सभी लोग पार्टिसिपेट, पिछली बार सिर्फ लगभग 20 ही लोग पार्टिसिपेट किए थे, तो इस बार हमें उम्मीद है 50 लोग तो कम से कम पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ 50 का आंकड़ा तो क्रॉस ही कर दीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।